Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motor World और फिर माया हूँ एक नहीं वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में मैं एक और informative वीडियो के साथ वापस आए हूँ जिस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर जब आप अपनी motorcycle के heated engine को लाके अपने घर में पाक करते हैं तो उसके बाद च और बाद में अगर यही सवाल क्यों आपसे भी पूछेगा तो आप इस बात का सही जवाब बिलकुल दे पाएंगे तो अब आपसे मैं एक सवाल कर लेता हूँ कि अगर आप अपने motorcycle के engine को start करते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज कौन सी होती है जो heat होती है वीडियो को यह और यह चौते exhaust stroke पर क्या होता है कि जो exhaust gases है heated exhaust gases जो है वो बाहर निकलती है exhaust manifold के थूँ जब भी आप engine को start करेंगे तो engine से पहले जो गराम होने वाली चीज होगी वो होगी आपके exhaust का header pipe जी हाँ जहां से engine के बाहर आपके exhaust का pipe निकल रहा है वो चीज सबसे पहले और सबसे त motorcycle का motorcycle का engine heated रहता है तो यह आवाज जी हाँ आती है exhaust system में से अब आप यह सोचेंगे exhaust system में ऐसी क्या चीज होती है कोई motor लगी रहती है जो टिक टिक आवाज करती है चावी भी आफ करती है पावर भी आफ हो जाता है electronic भी cut हो जाते है सारे सारी electric components बंद हो जाते है लेकिन catalytic converter से वह आवाज आती है बट क्यों आती है यह भी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूं तो अब catalytic converter का काम यह रहता है कि जितनी भी highly poisonous gases exhaust manifold से निकल रही है जैसे के carbon monoxide यह बहुत ही highly poisonous gas रहती है और यह motorcycle के engine से निकलती है तो यह exhaust से निकलते हैं exhaust system में ही treat की जाती है और इसे treat करने का मतलब यह रहता है कि इसको जो poisonous gas है highly poisonous gas है इसको थोड़ा कम poisonous बना के जो है environment में बाहर फेका जाता है तो exhaust system के अंदर company देती है catalytic converter और catalytic converter का जो काम रहता है वो यह ही रहता है कि यह highly poisonous gas को convert कर देता है low poisonous gas में और उसके बाद environment में यह बहार निकलती है आपन इसमें एक और catalytic converter लगा दिये गया exhaust में ताकि दो catalytic converters exhaust gases को treat करेंगे और जो exhaust gases भार निकलेंगी वो air pollution ना करें तो इसी लिए catalytic converter इसमें लगाया जाता है catalytic converter में क्या होता है कि exhaust के जो pipes हैं वो अलग-अलग metals के होते हैं तो इनका rate of heating और rate of cooling रहता है वो अलग-अलग रहता तो अब यह जो metal होता है यह platinum होता है और जी हाँ यह platinum जो है इसका rate of cooling और rate of heating एक stainless steel normal exhaust manifold से अलग रहता है तो इसलिए क्या होता है कि जब आप motorcycle को engine को start करते हैं तो सबसे पहले heat होने वाली चीज होती है catalytic converter और catalytic converter जो exhaust gases बहुत heated भार निकल रही थी उनको भी थोड़ा सा ठं converter की जो आवाज आती है वो क्यों आती है यह भी मैं आपको बता देता हूँ ऐसी क्या machine लगी रहती है उसके अंदर तो उसके अंदर जित्ते भी parts रहते हैं वारे सारे static parts रहते हैं यानि कोई भी moving part exhaust के अंदर नहीं रहता है unless and until आपके exhaust के अंदर exhaust servo motor लगी exhaust flap लगाई जो क कोई बाद में ठंडा होगा तो rate of cooling और rate of heating भी अलग-अलग रहते हैं तो अब क्या होता है कि जब आप motorcycle engine को heat कर लेते हैं अच्छे चला लेते हैं और उसके बाद घर में आके खड़ी करते हैं तो जैसे आप engine को off करते हैं उसके बाद ही उसमें exhaust में cooling शुरू होती है क्योंक ठंडा होने लगता है normal air की वज़े से environment की वज़े से जब वो वापिस ठंडा होता है तो अलग-अलग rates से वो cool होता है जिस वज़े से वो tick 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 ऐसी आवास जो है आपको सुनने को मिलती है अब मेरे खायल से आपको ये सारी चीज़ें पूरी clearly समझ में आ गई होगी और ये व देस्टी ओट की विडियोग की विए ग्राश बेस्टी बाब से टूर्ए विज़े और चाने की वेडियो इंग टीज़ें वे पार बेस्टी ओट रने